हेलो जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Naukari तक पे। आप सभी के लिए सबसे बड़ी खबर है कि बीपीएससी टीआरई थ्री का रिजल्ट कब तक आएगा। आप सभी के लिए एक बात कह दूं कि आप मैनेज कीजिएगा, लाइन कटा हुआ है, आप बोर्ड पे फोकस कीजिएगा और बोर्ड पे आपको दिखाई देगा होगा। आप सभी को फिर हम बोल दें cut off cut off cut off का वीडियो निरंतरता के साथ आप देख रहे होंगे कहीं ना कहीं यूट्यूब पे। बहुत अच्छा है, खूब देखिए, दबा के देखिए, कहीं भी देखिए। सफल जिनको होना होगा वो सौ परसेंट होंगे, जिनका एक दो नंबर से छूटेगा वो दुख हो जाएंगे। इसीलिए मैं इस पर वीडियो नहीं लाया, ना मुझे व्यूज चाहिए, बस आपकी सफलता ही हमारी गारंटी है, बस ऊपर वाले पे विश्वास रखें। इतना ही कहेंगे कि बीपीएससी टीआरई थ्री को लेके अब लगता है Supreme court का जो अक्षर वाला मुद्दा है इसको लेके, इसके आधार पे आपका मे बी जो अगस्त में आने को था, भगवान करे अगस्त में आ जाए, जैसे ही अगस्त में आएगा तो फिर टीआरई फोर जल्दी आपका देखने को मिलेगा, लेकिन जैसे ही लेट होगा तो फिर आपका टीआरई फोर आगे चला जाएगा। तो टीआरई फोर के बारे में आपको इतना ही कहेंगे कि आप सभी के लिए कि पैंसठ परसेंट का जो आरक्षण था, ये मुद्दा, ये मुद्दा जो इस पे जो रोक लगाया, इसके बाद जो फैसला में जो फंसा है एक लाख इतने पदों पे जो बहाली का रिजल्ट फंसा हुआ है, इसमें शिक्षक बहाली हो या और भी बहाली है, और ये बहाली आप देख भी सकते हैं। यहाँ देखिएगा आप, इस बहाली में आपको अभी टीआरई थ्री वाला जो मामला है जिसका एग्जाम हुआ वो भी फंस जाएगा, प्रधान शिक्षक का जो चालीस हजार समथिंग का पोस्ट आया वो भी फंसेगा, और हेडमास्टर का छः हजार पोस्ट पे आया था वो भी फंसेगा। जिस जो भी एग्जाम बीपीएससी ने लिया था, यानी प्रधान शिक्षक को कृषि विभाग जिसमें एक हजार इक्यावन पोस्ट आया था, छिहत्तर पोस्ट आईटीआई में आया था, और तीन सौ दस, तीन सौ दस यानी तीन सौ अठारह पोस्ट हार्टिकल्चर अफसर के लिए आया था। बीपीएससी ने इन सभी का एग्जाम लिया। तो आरक्षण का मामला है, तो इस मामला को लेके कहे तो साफ कहे कि ये आपको लेट लतीफा हो सकता है, क्योंकि Supreme court अब अगला जो इस पे चर्चा होगा वो सितंबर में होगा। तो यही मामला है, इतना ही आपको कम शब्दों में कहेंगे कि आप भगवान से प्रार्थना करें कि आप सभी का, आप सभी का रिजल्ट अच्छा आवे, यही हमारी चाहत है। और देखते हैं रिजल्ट कब तक आता है, रिजल्ट का इंतजार आपको भी है और हमें भी रहेगा। जय हिंद, जय भारत।